बच्चों आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Combat Military Academy में। मेरा नाम है अंकित सिंह। बच्चों Combat Military Academy totally dedicated है आपके R I M C, R M S, R Navodaya exam जैसे एग्जाम्स के प्रिपरेशन को लेकर। और बच्चों आज हम Combat Military Academy में आप लोगों के लिए फिजिक्स का एक चैप्टर लेके आए हैं जिसका नाम है light. इससे एक दो सवाल पक्का आपके एग्जाम में आएंगे और आज मैं बिल्कुल बेसिक चीज़ें पढ़ाने वाला हूँ। कल के एग्जाम में इस पर कैसे कैसे सवाल बन सकते हैं हम उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। और जो भी टॉपिक बाकी रह जाएगा वो भी कल ही डिस्कस होगा। तो आज के लेक्चर में बिल्कुल बेसिक से हम लोग पढ़ेंगे कि light होती क्या है, क्या क्या चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंस रखती है, वो सारी बातें आज की क्लास में क्लियर हो जाएंगी। तो चलो फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन होता है what is light, light होती क्या है। तो बच्चों जो light होती है is a form of energy that enables us to see an object. तो बच्चों light हमें किसी भी चीज़ को देखने में कैसे हेल्प करती है, light हमें किसी भी चीज़ को देखने में कैसे हेल्प करती है। तो बच्चों मान लो ये कोई ऑब्जेक्ट है, ये हमारे पास एक चेयर है, थोड़ी देर के लिए एज्यूम करते हैं, या फिर ये हमारे पास एक टेबल है, ये हमारे पास इस तरीके का एक टेबल है, ठीक है, टेबल रखा हुआ है। अब टेबल को क्या करेंगे, टेबल हमें दिखेगा कैसे कि ये टेबल रखा हुआ है। तो होगा क्या ना, इसके ऊपर पड़ने वाली कुछ लाइट्स रिफ्लेक्ट हो जाएंगी, कुछ लाइट्स रिफ्लेक्ट हो जाएंगी और रिफ्लेक्ट होने के बाद हमारी आंखों में आएंगी, हमारी आंखों में आएंगी और हम उस चीज़ को देख पाएंगे, ठीक है। तो क्या होता है, किसी भी चीज़ को देखने में कैसे हेल्प करता है, by the process of reflection, reflection, ठीक है। The object sun, lamp, candle which emit their own light are called luminous object. Luminous objects कौन कौन से होते हैं, जो खुद की light एमिट करते हैं, जो खुद से light एमिट करते हैं, जैसे कि सन, सन, उसके अलावा लैंप, light बल्ब, ये क्या करते हैं, ये खुद की एनर्जी खुद से light एमिट करते हैं। तो बच्चों इसमें मून नहीं आएगा क्या, मून नहीं आएगा क्या? मून भी के पास भी तो light होती है। नहीं बच्चों मून नहीं आएगा। मून क्यों नहीं आएगा, क्योंकि क्या करता है ना कि मून सन की light को रिफ्लेक्ट करता है, सिर्फ सन की light को रिफ्लेक्ट करता है। मून का अपनी कोई light नहीं होती है, मून की अपनी कोई light नहीं होती है, वो सन की light को सिर्फ रिफ्लेक्ट करता है हमारी तरफ, इसीलिए मून हमें चमकता हुआ दिखाई देता है। क्या स्टार्स की अपनी light होती है? बिल्कुल, हर एक स्टार की अपनी light होती है, हर एक स्टार की अपनी light होती है। तभी तो हम कहते हैं sun is a star, sun भी एक स्टार है, उसकी अपनी खुद की light है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार्स भी आ जाएंगे बट यहाँ पे मून नहीं आएगा। समझ में आया क्यों नहीं आएगा? क्योंकि मून क्या करता है, सन की light को रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। तो लुमिनस ऑब्जेक्ट समझ में आया? कभी भी एग्जाम में लुमिनस ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट पूछे तो उसका मतलब क्या होता है, जिनकी अपनी खुद की light है, जिनकी अपनी खुद की light है, ठीक है। Those objects which do not emit light energy themselves while they reflect or scatter the light which falls on them are known as non-luminous object. Example chair, table, et cetera. यहाँ मून भी कर सकते हो।
अभी मैंने आपको बताया था टेबल के ऊपर हम light पड़ी, रिफ्लेक्ट हुई, हमारी आंखों में आई, हमें वो ऑब्जेक्ट दिखा, ठीक है। तो इसका मतलब चेयर से light रिफ्लेक्ट हो रही है, चेयर light को प्रोड्यूस तो नहीं कर रहा है ना, चेयर light को प्रोड्यूस नहीं कर रहा है। तो चेयर क्या लुमिनस ऑब्जेक्ट हो जाएगा? नहीं, चेयर हो जाएगा नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट, क्योंकि उसकी खुद की कोई light नहीं है, वो अपने ऊपर पड़ने वाली light को सिर्फ रिफ्लेक्ट कर रहा है, सिर्फ रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो समझ में आया लुमिनस ऑब्जेक्ट और नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट का फर्क। चलो अब आगे देखते हैं, स्पीड ऑफ light कितनी होती है? तो स्पीड ऑफ light होती है थ्री इंटू टेन की power eight metre per second, three into ten की power eight metre per second. और इसके अलावा ये स्पीड कहाँ पे होती है? तो ये स्पीड होती है वैक्यूम में, वैक्यूम में, अर्थ के बाहर, अर्थ के बाहर, ठीक है। और ये एयर में भी यही स्पीड रहती है थ्री इंटू टेन की पावर एट, ठीक है। और एक बात बताओ, light को सन से अर्थ तक पहुंचने में कितने मिनट्स लगते हैं? कितने मिनट्स लगते हैं? तो बच्चों लगते हैं eight minutes twenty seconds, eight minutes twenty seconds, ठीक है, एट मिनट्स ट्वेंटी सेकेंड्स। तो यहाँ से कौन कौन सी इंपॉर्टेंट बातें पढ़ी हमने? पहला डिफरेंस, light होता क्या है? तो light एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो हमें किसी भी चीज को देखने में मदद करता है। दूसरी बात, दूसरी हमारे पास जो इंपॉर्टेंट बात थी कि लुमिनस ऑब्जेक्ट क्या होता है, जिसकी खुद की light होती है, जैसे कि light बल्ब, हमारे सन हो गया, स्टार्स हो गए, इनके लुमिनस ऑब्जेक्ट्स होते हैं। नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट्स कौन कौन से हो जाते हैं? जिनकी खुद की light नहीं होती है, जैसे चेयर, टेबल, मून। अच्छा, इसके अलावा हमारे पास स्पीड ऑफ light कितनी होती है? तो थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। बच्चों मीटर पर सेकेंड ध्यान रखिएगा। और अगर मैं पूछूं कि इसको अर्थ तक पहुंचने पर light को कितना टाइम लगता है, आप लोग कहोगे sir eight minutes twenty seconds, eight minute twenty seconds, ठीक है। चलो अब आगे का कंसेप्ट देखते हैं, अब आगे का कंसेप्ट देखते हैं। <clears throat> आ गया ये देखो, अब ध्यान से देखना रिफ्लेक्शन होता कैसे है, रिफ्लेक्शन कैसा होता है वो पहले समझा देता हूँ, फिर मैं ये सारे पॉइंट्स आपको समझाऊंगा, ये सारे पॉइंट्स मैं आपको समझाऊंगा। देखो बच्चों, <clears throat> देखो रिफ्लेक्शन होता कैसे है। देखिए बच्चों, हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है या फिर एक सरफेस है जो किसी अपने ऊपर पड़ने वाली सभी लाइट्स को रिफ्लेक्ट कर सकता है। ये बच्चों, ये जो नीचे मैंने डैश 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 बनाया है ना, ये होता है कोटिंग, जिसकी वजह से लाइट्स रिफ्लेक्ट करती है दूसरी चीजों को, लाइट्स रिफ्लेक्ट करती है दूसरी चीजों को, ठीक है। अच्छा बच्चों देखो, यहाँ से जो light रिफ्लेक्ट करेगा ना, कैसे रिफ्लेक्ट करेगा हम हम उसको पढ़ने वाले हैं, ध्यान से देखिएगा। यहाँ से ये हमारे लिए एक light आई, light आई और इस सरफेस पे स्ट्राइक की, light आई और सरफेस पे स्ट्राइक की। तो बच्चों जो ये light आई ना, इस light को कहते हैं incident ray, incident ray, incident ray.
ठीक है, इंसिडेंट रे कौन सी, जो इस पे आके सरफेस के ऊपर स्ट्राइक करी और ये सरफेस से फिर इस तरीके से रिफ्लेक्ट हो जाएगी, सरफेस से इस तरीके से रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो इसे हम क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्ट हो गई, तो इसे हम कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्लेक्टेड रे। ठीक है, इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे का फर्क समझ में आया क्या होता है? इंसिडेंट रे जो नॉर्मल light आके सरफेस पे टकराई है उसे कहते हैं इंसिडेंट रे, और जो टकराने के बाद जो निकलती है उसे कहते हैं हम लोग आपको रिफ्लेक्टेड रे। ठीक है, दूसरी बात ध्यान से देखिए, ये एक सीधी लाइन होती है, इसे हम लोग कहते हैं नॉर्मल। नॉर्मल नॉर्मल सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, नॉर्मल सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। ठीक है, तो बच्चों ध्यान से देखना, यहां तक मैंने तीन चीजें बताई, इंसिडेंट रे क्या होता है, रिफ्लेक्टेड रे क्या होता है, नॉर्मल क्या होता है। नॉर्मल हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। तो बच्चों जो light इंसिडेंट रे है ना, जो हमारी एंगल बनाती है ना नॉर्मल के साथ, आई आई बच्चों आई को ही कहा जाता है angle of incidence, angle of incidence. क्या होता है angle of incidence? The angle made by incident ray with normal, the angle made by incident ray with normal. जो नॉर्मल के साथ इंसिडेंट रे जो एंगल बनाती है उसी को ही हम लोग कहते हैं इंसिडेंट एंगल ऑफ इंसिडेंस। ठीक है, और जो दूसरा होगा ये बच्चों, ये जो नॉर्मल के साथ रिफ्लेक्टेड रे एंगल बनाएगी उसे हम लोग कहते हैं एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। Are को क्या कहेंगे? एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन। ठीक है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो बच्चों angle of reflection, angle of incidence समझ में आया क्या होता है? ठीक है, अच्छा अब यहां से एक लॉ आता है बच्चों, इस लॉ का नाम है angle I is equals to angle R, angle I is equals to angle R. इसे हम लोग कहते हैं law of reflection, law of reflection. क्या कहते हैं? लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। ठीक है, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के अकॉर्डिंग जितना भी एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा वो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के बराबर होता है। एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन इंसिडेंस किसके बराबर होगा? एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के बराबर होता है। बात समझ में आई? एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है? जो इंसिडेंट रे बनाती है हमारे, जो इंसिडेंट रे बनाती है हमारे नॉर्मल के साथ, नॉर्मल के साथ, उसे हम क्या कहते हैं? Angle of incidence, angle of incidence. और जो light हमारे रिफ्लेक्टेड रे के नॉर्मल के साथ बनाता है उसे हम लोग कहते हैं एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। और लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन क्या कहता है कि एंगल I angle are के बराबर होता है, एंगल I angle are के बराबर होता है। और बच्चों रिफ्लेक्शन होने के जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है ना, ये सरफेस होना चाहिए स्मूथ, सरफेस होना चाहिए स्मूथ, स्मूथ सरफेस पे परफेक्ट रिफ्लेक्शन होता है। ठीक है, स्मूथ सरफेस पे परफेक्ट रिफ्लेक्शन होता है। चलो यहां तक समझ में आया? अच्छा चलो अब अगला पॉइंट देखो बच्चों, यहां से एक क्वेश्चन बनता है, which is the which is the best reflector of light. सबसे अच्छा रिफ्लेक्ट कौन करता है? Which is best reflector of light. तो बच्चों इसका आंसर होता है सिल्वर। सिल्वर light को सबसे ज्यादा रिफ्लेक्ट करता है, सबसे अच्छा रिफ्लेक्ट करता है, बेस्ट रिफ्लेक्टर सिल्वर। ठीक है, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या हो जाएगा? जो एंग, जो light आके सरफेस के ऊपर टकराएगी, जिस एंगल पे टकराएगी उस एंगल को कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, जो नॉर्मल के साथ बनता है। जो light आई वो हो जाती है इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे टकराने के बाद निकल गई ये रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्लेक्टेड रे जो एंगल नॉर्मल के साथ बनाएगी उसे ही कहते हैं एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, और लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के according angle I equals to angle R होता है। ठीक है, चलो अब आगे देखो, अब आपको समझ में आया इंसिडेंट रे क्या होती है? The ray of light which falls on the mirror और स्मूथ सरफेस। देखो रे ऑफ light जो स्मूथ सरफेस पे गिरी उसे हम क्या कहते हैं? Incident ray. Reflected ray, the ray of light which sent back by the mirror is known as reflected ray. समझ में आया? हमारा क्या था, हमारा फिगर कुछ ऐसा था ना, इस तरह का फिगर था, ये हो जाता था इंसिडेंट रे, ये हो जाता था रिफ्लेक्टेड रे, ये हो जाता था normal, angle of incidence, angle of reflection. ठीक है, नॉर्मल पॉइंट ऑफ इंसिडेंस क्या होता है? अच्छा देखो, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस जो ये पॉइंट है ना, ये वाला पॉइंट, ये वाला, इसे हम लोग कहते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, जहां पे रिफ्लेक्टेड रे, इंसिडेंट रे और नॉर्मल तीनों मिलते हैं। जहां पर इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल तीनों मिलते हैं, उस पॉइंट को क्या कहते हैं? पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। ठीक है, आगे देखो, नॉर्मल आपको बताया is a right is a line at right angle to the mirror surface at the point of incidence lies. Angle of incidence समझाया आपको, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, ये सारे नोट्स में आपको मिल जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों अब हम। अच्छा एक बात बताओ, यहाँ पे एक बात मैं पूछता हूँ आप लोगों से, एक सवाल पूछता हूँ। देखो ये हमारे पास एक सरफेस है, इसके ऊपर एक light आके टकराई और निकल गई, इस तरीके से निकल गई। बच्चों अगर ये एंगल ऑफ इंसिडेंस चालीस है तो ये कितना होगा, ये एंगल कितना होगा? एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है कि ये एंगल अगर चालीस है, ये एंगल कितना होगा? तो बच्चों ये एंगल भी हमारे पास चालीस ही होगा। हमारे पास लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन के अकॉर्डिंग पता है ना, एंगल I angle are के बराबर होता है, एंगल I angle are के बराबर होता है। ठीक है, आगे देखो। <coughs> हाँ देखो अब रिफ्लेक्शन क्या होता है, रिफ्लेक्शन क्या होता है? The phenomenon of bouncing back of light rays is the same medium on the striking a smooth surface called reflection of light. यानी कि एक स्मूथ सरफेस है, उसके ऊपर एक light इस तरह से इंसिडेंट की, निकल गई, रिफ्लेक्शन। दूसरी light आई, इस तरीके से इंसिडेंट की, निकल गई। तीसरी light आई, इस तरीके से इंसिडेंट की, निकल गई, ठीक है। तो आप लोग देख पा रहे हो, इसे कहते हैं हम लोग रिफ्लेक्शन। एक light आई, इंसिडेंट करी और रिफ्लेक्ट हो गई, किससे? स्मूथ सरफेस से। इस फिनोमिनन को क्या कहते हैं हम लोग? Reflection of light. Reflection of light, bouncing back of light after striking a smooth surface is called reflection of light, यानी कि light का रिफ्लेक्शन। इसमें angle of incidence is always equals to angle of reflection. Angle I angle R के बराबर होता है, अभी हमने पढ़ा था पीछे। Incident ray, reflected ray, normal at the same ये सेम प्लेस पे लाई करते हैं तीनों पॉइंट्स, ठीक है। तीनों पॉइंट्स सेम पॉइंट पर लाई करते हैं, ठीक है। चलो यहां तक बात समझ में आई। इसके बाद देखो रिफ्लेक्शन के बाद बच्चों एक सेम सेम टर्म आता है रिफ्रैक्शन ऑफ light. यहां आप लोग देख सकते हो ऊपर इस पे क्या लिखा हुआ है, refraction of light, refraction of light. हाँ हमारे विजन में है रिफ्रैक्शन ऑफ light. बच्चों रिफ्रैक्शन क्या होता है, ध्यान से देखो। हमारा एक स्मूथ सरफेस है, एक light आई और इस तरीके से निकल जाती थी, ये होता था रिफ्लेक्शन, ये हो जाता था हमारा रिफ्लेक्शन। लेकिन अगर यही light आई बच्चों, यही light आई और इंस्टेड ऑफ रिफ्लेक्शन ये रिफ्लेक्ट होने की बजाय, ध्यान से देखना, ये आई और ये कुछ इस तरीके से आई है और ये रिफ्लेक्ट होने की बजाय इस तरीके से निकल गई, पास हो गई, पास हो गई, तो इसे हम लोग कहते हैं refraction. Refraction, change path of a ray as it passes from one medium to another, one medium to another. अब इसका एग्जांपल आपको परफेक्ट एग्जांपल अगर आप लोग देखना है तो बाथरूम में जाना, एक बाल्टी या फिर एक मग में पानी लेना, उसके अंदर अपना पेंसिल डुबाना, पेंसिल कुछ एंगल पे डुबाना, आपको दिखेगा ना कि पेंसिल की हाइट ना थोड़ा ऊपर ऊपर की तरफ दिखाई दे रही है, पेंसिल की हाइट थोड़ी छोटी लग रही है। क्यों हो रहा है? क्योंकि light जब भी किसी मीडियम को चेंज करती है ना, एयर से वाटर में गई ना, तो वो रिफ्रैक्ट हो जाती है, ना कि रिफ्लेक्ट होती है। वो क्या हो जाती है? रिफ्रैक्ट, ना कि रिफ्लेक्ट। तो रिफ्लेक्स रिफ्रैक्शन समझ में आया? Change in path of light when it passes from one medium to another medium, ठीक है। जब वन मीडियम एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो light का जो पाथ चेंज होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं? <clears throat> Refraction, refraction, ठीक है। चलो यहां पर यहां पर ध्यान देना, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, देखो एक सरफेस है, light इस तरीके से, light इस तरीके से रिफ्रैक्ट हो गई, ध्यान से देखो, ठीक है। तो ये होता था बच्चों एंगल, ये होता था हमारा नॉर्मल, देखो ये होती थी हमारी इंसिडेंट रे, ये होती थी हमारी रिफ्रैक्टेड रे, अब इसे बोलेंगे, not reflected. अभी रिफ्रैक्ट हो रही है तो इसे रिफ्रैक्टेड रे बोलेंगे। ये एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ठीक है। यहाँ पे एंगल I angle are के बराबर होगा कि नहीं होगा, आप लोग खुद देख के बताओ। एंगल I angle are के बराबर होगा? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि देखो यहाँ पे इस तरीके से light का पाथ चेंज हो जा रहा है, तो कभी भी ये दोनों एंगल्स आपस में बराबर नहीं हो सकते, एंगल्स बराबर नहीं हो सकते। तो यहाँ पे angle of angle of reflection does not follow.
sorry law of reflection does not follow. यहाँ पर लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन फंक्शन नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? क्योंकि light रिफ्लेक्ट ही नहीं हुई, यहाँ पे light क्या हो गई, पास हो गई, उस मीडियम से पास हो गई, तो इसीलिए लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन भी सॉरी रिफ्लेक्शन भी फंक्शन नहीं करता है, नहीं करता है, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं। अच्छा देखो ध्यान से, अब नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास एक बात बताओ, एक होता है इस तरीके से एक प्लेन सरफेस है, प्लेन सरफेस है, दूसरा हमारे पास इस तरीके का सरफेस है, ठीक है। दोनों हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट सरफेसेस है। एक ध्यान से समझना क्वेश्चन को, एक light आई, स्ट्राइक करी, निकल गई। आप लोगों ने क्या पढ़ा था? ओफो बच्चों देखो ध्यान से, आपने क्या पढ़ा था? Angle of incidence angle of reflection के बराबर होगा, angle of incidence angle of reflection के बराबर होगा, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, जैसे यहाँ पे इस सरफेस पे light आई, स्ट्राइक करी, निकल गई, फिर दूसरी light यहाँ पे इस सरफेस पे आई, इस तरीके से निकल गई, तीसरी light देखो इस सरफेस पे आई, यहाँ स्ट्राइक करी, ऐसे निकल गई, ठीक है। तो इस तरीके से तीनों लाइट्स अलग अलग डायरेक्शंस में जा रही हैं। तो बच्चों ध्यान से देखो, यहाँ से अगर मैं नॉर्मल ड्रॉ करूँ तो ये रहेगा, लास्ट में अगर नॉर्मल ड्रॉ करूँ तो ये रहेगा कुछ। तो बच्चों देखो यहाँ पे angle of incidence angle of reflection, angle of incidence angle of reflection, angle of incidence angle of reflection, ठीक है। बच्चों स्मूथ सरफेस हो या नॉन स्मूथ सरफेस हो, भले आपको देखने में ये एक अजीब सी फिगर लग रही हो कि यहाँ पे angle of incidence angle of reflection के बराबर नहीं होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हमेशा बराबर होगा एंगल ऑफ इंसिडेंस के, हर एक केस में बराबर होता है, भले सरफेस चाहे स्मूथ हो चाहे रफ हो। एंगल ऑफ इंसिडेंस हमेशा बराबर होगा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के, light के केस में हमेशा, रिफ्रैक्शन के केस में नहीं होगा। रिफ्लेक्शन जितनी बार होगा एंगल ऑफ इंसिडेंस बराबर होगा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के। देखो एक वर्ड से हमें कंफ्यूज मत करो, एक वर्ड है बच्चों हमारे पास रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्ट, इसमें क्या होता है light light का बाउंस हो जाती है, light बाउंस करती है। और रिफ्रैक्ट, रिफ्रैक्ट, रिफ्रैक्ट में क्या होता है, light पास हो जाती है, पास हो जाती है, बाउंस नहीं करती, पास हो जाती है, ठीक है। बाउंस करेगी तो हमें पता है angle of incidence angle of reflection के, और यहाँ पे angle of incidence not equal to angle of reflection, बराबर नहीं होते हैं, ठीक है। चलो अब अगला पॉइंट देखते हैं हम लोग, ये क्या है, आओ मिरर्स। मिरर्स देखो बच्चों, मिरर्स हमारे पास जनरली तीन टाइप्स के मिरर हम लोग पढ़ने वाले हैं, तीन टाइप के मिरर हम लोग आपको पढ़ने वाले हैं। पहला प्लेन मिरर, दूसरा स्फेरिकल मिरर वगैरह आएंगे, अभी अभी प्लेन मिरर के बारे में पढ़ लेते हैं। देखो आपके घर सब, हम सबके घर में एक प्लेन मिरर होता है, प्लेन मिरर जिसमें हम लोग अपना फेस वगैरह देखते हैं, प्लेन मिरर जिसमें हम लोग अपना फेस वगैरह देखते हैं। तो बच्चों प्लेन मिरर में क्या होता है, if the reflecting surface of a mirror is plane, the mirror is called plane mirror. देखो जैसे अगर हमारा मिरर एकदम सीधा सपाट इस तरीके का है, ठीक है, तो इसे हम लोग कहते हैं प्लेन मिरर। ये हो जाएगा प्लेन मिरर। इसके पीछे इस तरीके की एक कोटिंग होती है, इस तरीके की कोटिंग होती है जो इसे रिफ्लेक्शन में हेल्प करती है, रिफ्लेक्शन में हेल्प करती है, ठीक है। अच्छा ध्यान से देखो, इमेजेस फॉर्म, अगर एक रिफ्लेक्ट, देखो ध्यान से, एक नॉर्मल इमेज, नॉर्मल मिरर पे जो हमारी इमेज बनती है ना, वो हमेशा वर्चुअल एंड इरेक्ट बनती है। कैसी बनती है? Virtual and erect. आप लोगों के सर वर्चुअल एंड इरेक्ट का मतलब क्या हो जाएगा कि वर्चुअल और इरेक्ट क्या होता है? बच्चों एक बात बताओ, जो मिरर में इमेज बनती है क्या आप लोग उसे टच कर सकते हो? मिरर में जो इमेज बनती है क्या आप लोग उसे टच कर सकते हो? नहीं कर सकते हो। अच्छा एक बात बताओ, मिरर में जो इमेज बनेगी, अगर आप अपना लेफ्ट हैंड इस तरीके से उठाओगे तो क्या मिरर में आपको आपके राइट साइड का हैंड उठा हुआ दिखाई देगा? आपके राइट हैंड राइट साइड का हैंड उठा हुआ दिखाई देगा ना मिरर के अंदर। तो इसका मतलब क्या होता है, जो भी हमारा नॉर्मल इमेज होता है ना, उसका वो उल्टा इरेक्ट इमेज दिखाता है, वो इरेक्ट इमेज दिखाता है यानी पलट के। और दूसरा, मिरर हमेशा वर्चुअल बनता है जिसे हम टच नहीं कर सकते, जिसे हम टच नहीं कर सकते। जो मूवी मूवीज होती हैं, मूवीज के अंदर जो पर्दे के अंदर हीरो होता है, क्या आप उस हीरो को टच कर सकते हो? नहीं। तो वो मूवी भी कैसी हो जाती है? वो हो जाती है हमारे लिए वर्चुअल, वर्चुअल इमेज, ठीक है, वर्चुअल हो जाती है। तो it is always virtual and erect. अभी मैंने कहा आपको ये वर्चुअल और इरेक्ट बनाता है हमेशा, ठीक है। सेम डिस्टेंस पे बनेगा, जितना आप लोग मिरर से दूर खड़े हो अंदर, उतना ही दूर पे वो इमेज बनेगा, इतना ही दूर पे इमेज बनेगा। अगर यहाँ पे आप खड़े हो, आपका डिस्टेंस है पांच मीटर, तो जो यहाँ मिरर में आपको अंदर इमेज दिखाई देगी ना, वो भी पांच मीटर के ही डिस्टेंस पे दिखाई देगी, ठीक है। साइज भी सेम ही रहेगा, साइज भी सेम ही रहेगा, साइज भी सेम ही रहेगा, equal to size of the object, ठीक है। आगे देखो, फार बिहाइंड, अभी आपको बताया जितनी दूर पे आप रहोगे उतनी दूर पे इमेज बनेगा, ठीक है। और लिटरली इन्वर्टेड, लिटरली इन्वर्टेड आपको बताया लेटरल इन्वर्जन, जैसे एम्बुलेंस आपने देखा होगा ना, एम्बुलेंस कुछ इस तरीके से लिखा होता है, A M B U L sorry L A N C और ई, इस तरीके से कुछ लिखा होता है, ताकि आप लोग पीछे की तरफ से देखोगे ना तो आपको एम्बुलेंस दिखा लिखा हुआ दिखाई देगा, इस तरीके से लिखा होता है। लेटरल इन्वर्जन का एग्जाम्पल होता है ये, ठीक है। आपको मिरर में जब सामने से देखोगे ना तब एम्बुलेंस पूरा दिखाई देगा, वरना उल्टा लिखा रहता है, वो वो उल्टा लिखा रहता है, ठीक है। चलो, स्फेरिकल मिरर्स क्या होते हैं? स्फेरिकल मिरर्स के बारे में काफी डिटेल में पढ़ना है, कल से स्फेरिकल मिरर शुरू करेंगे। आज सिर्फ नॉर्मल मिरर्स के बारे में बताया, एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है, सिर्फ इनके बारे में बात करी। कल मैं इसको पूरे टॉपिक को डिटेल में आप लोगों के लिए दो से तीन लेक्चर्स में इसको कवर करेंगे आराम आराम से, तो कृपया हमारे साथ बने रहें। तो आज की क्लास के लिए बच्चों इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, ठीक है।